nitin gadkari Bharatiya Janata party के वो कद्दावर नेता हैं जिनकी इज्जत लगातार विपक्षी दल के नेता करते हैं। खुद पार्टी में उनकी बहुत अच्छी इज्जत है, सब लोग सम्मान करते हैं और एक तरह से कह सकते हैं आप कि अटल बिहारी वाजपेयी के बाद अगर भारतीय जनता पार्टी में सर्वमान्य नेता के तौर पर कोई स्वीकार किया जाता है तो वो नितिन गडकरी हैं। ये बात कई बार पार्टी के नेता भी कह चुके हैं। लेकिन जिस तरीके से नितिन गडकरी को संसदीय बोर्ड से हटाया गया, इसको लेकर के हमने किया सबसे बड़ा पोल और सबसे बड़े पोल में आए सबसे चौंकाने वाले नतीजे। और ये नतीजे ये हैं कि नितिन गडकरी के पक्ष में जनता जितनी मजबूती के साथ खड़ी है वो अपने आप में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। हमने सवाल किया आम जनता से कि क्या नितिन गडकरी को parliamentary board से यानी संसदीय बोर्ड से निकालने का फैसला गलत है? इस सवाल के जवाब में आप यकीन नहीं करेंगे, 79% लोगों का मानना है कि हाँ, भारतीय जनता पार्टी ने यह गलत फैसला लिया। नितिन गडकरी जैसे अनुभवी, समझदार, अच्छी छवि वाले व्यक्तित्व के मालिक हैं, अच्छी छवि है उनकी, ऐसे नेता को parliamentary board से, जो कि भारतीय जनता पार्टी का सबसे मजबूत बोर्ड है। और ये बात ये भी है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने पुराने जो संसदीय बोर्ड के सदस्य थे उनके नेतृत्व में एक बेहतर परफॉर्मेंस किया, दो दो बार वो लोकसभा में सरकार में आई, सत्ता में आई, तमाम तरह के उसके फायदे हुए, यहाँ तक कि सरकार कई राज्यों में बनाने में सफलता मिली। तो इस तरीके से नितिन गडकरी के साथ भारी संख्या में जनता दिख रही है। 79% लोगों का मानना है कि भारतीय जनता पार्टी ने नितिन गडकरी को बाहर निकाल करके parliamentary board से गलत फैसला लिया है। 21% लोग मानते हैं कि नहीं, नितिन गडकरी को लेकर के जो फैसला लिया गया वो सही है। 21% लोग बहुत कम हैं, अल्पसंख्यक हैं, लेकिन बहुमत जो है वो नितिन गडकरी के साथ है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके की स्थिति में उनको बाहर का रास्ता दिखाया है उसका इम्पैक्ट आगे चल करके देखने को मिलेगा। क्योंकि नितिन गडकरी को जब parliamentary board से निकाला गया यानी संसदीय बोर्ड से निकाला गया, विपक्षी नेताओं के बीच में चर्चा का विषय बन गए। वो विपक्षी दल के नेता उनकी रज रज के तारीफ कर रहे हैं, उनकी प्रशंसा कर रहे हैं और ये मानते हैं कि नितिन गडकरी एक ऐसे समझदार और बौद्धिक नेता हैं जिनकी छवि बहुत अच्छी है, जिनकी ईमानदार छवि है। इसके अलावा उनके कार्य प्रणाली की चर्चा हमेशा होती रही है, हमेशा वो चर्चा का विषय बने रहे हैं। और यही कारण है कि विपक्षी दल के नेता भी उनके कार्यप्रणाली और कार्यशैली की प्रशंसा करते हैं। उनकी भाषा थोड़ी सी बेबाक है, वो बातें बहुत बेबाक तरीके से रखते हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कॉम्पिटिटर भी माने जाते हैं। ये माना जाता है कि संघ के करीबी होने के नाते से उनको जो है सबसे ज़्यादा फायदा भारतीय जनता पार्टी में मिला, लेकिन बावजूद इसके उनकी कार्यशैली भी अपने आप में बहुत मजबूत है। और यही कारण है कि वो नरेंद्र मोदी जो कैबिनेट है उसमें वो सबसे शीर्षस्थ मंत्रियों में से एक माने जाते हैं। उनका कद जो है वो हमेशा से भारतीय जनता पार्टी में मजबूत रहा और आप समझ सकते हैं कि उस समय भारतीय जनता पार्टी के सबसे युवा राष्ट्रीय अध्यक्षों में से एक थे, सबसे युवा राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे और जिस तरीके से प्रभावशाली तरीके से संगठन को उन्होंने उठाया था तो वो भी अपने आप में देखने लायक बात थी। इस पूरे घटनाक्रम को लेकर के आपकी प्रतिक्रिया क्या है, हमें कमेंट करके जरूर बताइए।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।